हेलो दोस्तों, TECHNODUNIA में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सब कैसे उम्मीद है सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास एक जो है नॉर्मल इन्वर्टर है, इसको मैंने MPPT solar charge controller के ज़रिए इसको solar inverter ऑलरेडी बना चुका हूँ। इसका वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ, वो अगर नहीं देखे तो जाके देख लेना। पर आज दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा क्या जो solar inverter लगा देने के बाद एक मैं digital volt meter ampere meter इस सिस्टम के साथ इंस्टॉल करूंगा, ताकि मेरे को पता कैसे चलेगा कि मैं सच में जो मेरा बैटरी चार्ज हो रहा है कि नहीं। जैसे करके देख सकते ये मैंने एक मतलब जो एनालॉग ampeare मीटर इसको लगाया हूँ, इसके ज़रिए सीरीज कनेक्शन में जो है इसको लगाया हूँ, ताकि मेरे को पता चल जाए बैटरी से जो solar चार्ज कंट्रोलर लगा देने के बाद इस तरह से जो है कितना एम्पियर पे हम लोगों का बैटरी को चार्ज कर रहे हैं। मेरा 150 एच का बैटरी है, यहाँ पे देख सकते हैं 18-20 एम्पियर पे चार्ज कर रहा है, तो ये लगभग सही है, ठीक है। तो इसको देख सकते हैं, इसका कनेक्शन जो है कुछ इस तरह से आया है। जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो बैटरी के साथ जाके जो आप लोगों का इन्वर्टर होता है एग्जिस्टिंग जो solar inverter नहीं है उसमें कनेक्शन किया गया है पॉजिटिव नेगेटिव का। बेसिकली दोस्तों बैटरी के अंदर चारों वायर कनेक्शन किया गया है, दो आपका इन्वर्टर का और दो जो है आप चार्ज कंट्रोलर लगाए हैं उसका, तो दो ब्लैक और दो प्लस जो पॉजिटिव रेड वायर है आप देख सकते हैं। तो मैंने क्या किया, ब्लैक को फिक्स्ड रखा बैटरी टर्मिनल के साथ और जो पॉजिटिव वाला वायर है उसको सीरीज में कटिंग करके वहाँ पे बैटरी का एक सिरा जो एनालॉग मीटर है वहाँ पे और दूसरा सिरा जो इन्वर्टर के जो चार्ज कंट्रोलर है वहाँ पे लगा। देख सकते हैं प्लस माइनस वाला बैटरी का ये वाला मैंने एक जो रेट्रोफिट लगाया हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसको मैंने ऑलरेडी इसका वीडियो बना चुका हूँ, बैटरी प्लस बैटरी माइनस पे दो वायर गया है बैटरी के साथ। तो इसको पॉजिटिव को बेसिकली कटिंग करके जो एनालॉग मीटर है उसको लगाया हूँ बैटरी के साथ। दोस्तों एनालॉग मीटर लगाने का यही ज़रिया है कि मैं आपको देख पाऊँ जो MPPT charge controller ये वाला है आप देख सकते हैं, इसको मैंने वीडियो भी बना चुका हूँ। ये लगाने का मेरा फ़ायदा क्या हुआ है, सच में जो है जो solar से पैनल से मेरा एम्पियर आ रहा है उसको बूस्ट करके ज़्यादा बैटरी को फास्ट चार्ज कर रहा है कि नहीं, तो देख सकते हैं वहाँ पर। तो आज जो मैंने वो तो बैटरी के साथ एम्पियर मीटर लगाया, ये जो मीटर है digital mitter देख सकते हैं, वोल्ट मीटर और ampeare मीटर दोनों शो करता है। इसको मैंने लगाया हूँ solar से एग्जैक्टली कितना मिल रहा है और जो MPPT charge controller है वो कितना बूस्ट करके दे रहा है, मतलब कितना ज़्यादा करके दे रहा है। तो इसका कनेक्शन मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो आप देख सकते हैं जो है 16.2 वोल्ट solar से मिल रहा है और 14.6 एम्पियर जो है solar से मिल रहा है। और इसको बूस्ट करके हम लोग का जो MPPT charge controller है 14.2 वोल्ट 15 एम्पियर, 14.15 एम्पियर, 15.2 एम्पियर, इस तरह से जो है इसको बूस्ट करके हम लोग का जो है MPPT charge controller boost करके बैटरी को ज़्यादा चार्ज कर रहा है। वो मैंने जो मीटर है यहाँ पे मैं डायरेक्ट solar पे जो है digital mitter लगाया हूँ, वोल्ट मीटर, ampeare मीटर, और बैटरी पे मैं लगाया हूँ कि एनालॉग मीटर, ताकि देख पाऊँ कितना बूस्ट कर रहा है। और डायरेक्ट solar पे लगाया रहा हूँ जो digital mitter, ताकि देख पाऊँ कितना मेरे को सच में मिल रहा है और कितना बूस्ट होकर बैटरी को जा रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं 15.4 एम्पियर मिल रहा है और यहाँ पे जो वोल्टेज है solar से डायरेक्ट जो वोल्टेज एम्पियर मिल रहा है 15.3। कोई भी जो है solar चार्ज कंट्रोलर पे लगाया नहीं हूँ, डायरेक्ट यहाँ पे मैं चार्ज कंट्रोलर से पहले इसको कनेक्ट कर दिया हूँ। तो इसका कनेक्शन मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं बूस्ट कितना कर रहा है, जो 15.9 एम्पियर के वो बैटरी चार्ज कर रहा है। बैटरी अभी है 12.6 वोल्ट। ये प्राइम प्लस का स्मार्ट का मैंने बहुत ही अच्छा है। इसको मैंने अनबॉक्सिंग रिव्यू किया था, वो मेरा चैनल पे हो जाएगा, अगर नहीं देखे तो उस वीडियो जाकर देख लेना किस तरह से आप नॉर्मल इन्वर्टर को एग्जिस्टिंग इन्वर्टर पर कन्वर्ट कर सकते हैं। पर ये जो डिजिटल वोल्ट मीटर ampeare metre है, इसका कनेक्शन मैं आपको लोग बता देता हूँ। इसको बेसिकली 5 पॉइंट आपको पीछे पे मिल जाएगा एक स्टैंड के साथ। तो जो आप देख सकते हैं लोहे का सिरा, यहाँ पे आपको कनेक्शन किस तरह से होगा, कनेक्शन बहुत ही सिंपल है दोस्तों। 5 जो वायर आपको मिलेगा बेसिकली दोस्तों डिजिटल डीसी मीटर पे, इसको सिंपल कनेक्शन जो है तो शंट के साथ बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला जो दो वायर आ रहा है ये बेसिकली solar कनेक्शन के लिए डायरेक्ट शंट में जा रहा है, जो नेगेटिव वाला पॉइंट है। और हर वक्त आपको क्या ध्यान रखना पड़ेगा कि एम्पियर को मीटर जो कनेक्शन होगा सिंपली सीरीज में कनेक्शन होगा। देख सकते हैं ये वाला जो मेरा solar से नेगेटिव वायर आ रहा है, इसको मैंने कटिंग करके, ठीक है, इसको मैंने कटिंग करके क्या किया हूँ कि जो पॉजिटिव है डायरेक्ट जो है solar जो मेरा चार्ज कंट्रोलर उसमें लगा दिया हूँ, और जो नेगेटिव है उसको मतलब बीच में कटिंग करके मैं ये जो सांड है लोहे का यहाँ पे लगा दिया हूँ। और पीछे का जो ब्लैक और रेड का मोटा वाला वायर है वो इस तरह से लगेगा। और तीनों वायर में से जो है येलो वायर जाएगा जो solar का पॉजिटिव और प्लस माइनस का 5 वोल्ट देने के लिए, इसको पावर अप करने के लिए। बेसिकली दोस्तों इसका digital mitter का पीछे पे पांचों वायर रहेगा। मैं फिर से इसका कनेक्शन और एक बार कर बारीकी से मैं समझा देना चाहता हूँ। तो 3 कनेक्शन है, तो उसमें जो 3 सिरा होगा इसमें एक येलो होगा, ब्लैक होगा, रेड होगा। येलो जो कनेक्शन होगा उस वायर जाएगा दोस्तों डायरेक्ट आपका जो है solar से प्लस मिल रहा है उसमें। और जो दोस्तों रेड और ब्लैक वाला थिन वायर रहेगा वो दोस्तों 5 वोल्ट आप किसी भी जगह से पावर सप्लाई कर दीजिए। और जो दो मोटा वाला ब्लैक और रेड वायर उसको सीरीज में कनेक्शन कर देना। कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो कमेंट करना, डिस्क्रिप्शन लिंक में परचेज लिंक और बाइंग लिंक भी दे दूंगा, आप लगा सकते।